एक आदमी मर गया, पहुँच गया उपर, जब उस उवह उपर पहुचा उसने भगवान से पोस्टन किया, भगवान तू बहुत बेकारा थे, तेरे को सब पता होता है इस मौसम के अंदर बरसात नहीं करने, तू कहे को करता है, तेरे को पता है इस मौसम के अंदर बरसात नह तेरे को सब पता है यहां पानी नहीं चैंट, वहां बार्थ क्यों दे देते हैं। उस आदमी ने बोला कुछ दीन के लिए गारी मुझे चला देते हैं। और देख यह दुनिया कैसे चलती हैं मेरे इस आड़ेते। भगमान ने बोला देख जिद मत कर। तेरे को दुनिया चलाना ही नहीं है, तुछ सब लट करता है। जब ओला नहीं चाहिए तब तुम ओला गिरा देता है। और यह सब तुम्हारे हाथ में हैं। भगमान ने बोला देख तंग बत कर। उस बादी में ने पकड़ लिया उसका हाथ। और भगमान ने बोला ले डिराविंग सीट पे अब तुम बैट और इसके बाद जब यह बैठ आपने डिराविंग सीट पे भगमान का डिराविंग सीट पे तो यह दियार ने बोला देख क्या मस्त चला रहा हूं। किसान ने फसल उगाई, जब पानी चाहिए था तब पानी बरसाया, जब धूप चाहिए थी उतना टेंपरेचर जितना टेंपरेचर चाहिए तो उतना डिगरी तेंपरेचर दिया, उसने उतना डिगरी दिया, जितना पानी चाहिए तो उतना पानी दिया, जितना तापमान जितनी ओस जितनी फॉग यहूं को पकने के लिए इतनी फॉग चाहिए उसने फॉग दिया, टाइम पर बारिष हुई, जितनी चाहिए उतनी बारिष हुई, एक साल के बाद जब फसल काटने का समय आया, उसने भगवान से बोला देख रहे हैं, हम चलाते हैं ये दुनिया, क जितनी फसल काटने के बाद उसे प्रोसेस किया गया, उसमें एक भी दाना यहूं का नहीं निकला, उसने भगमान तब बोला भगमान ने, तम तुमने सब कुछ ठीक किया, पानी भी सब कुछ दिया, टेमपरेचर भी दिया, लेकिन उसने बोला तेज बारिष से लड़ने क चुड़ काता हैं, लेकिन वाओं शेन भी दिया, तुमने अंकुर निकलने का मौका है, युए दोस्ते, आप जो भी परिश्तिते में है परतिकुर पर्जिती हो या अंकुर परिष्तिती हो या अदि आपको कट्लित सामना करना परता हैं, तो आप कट्लित सामना की से एज इससे आपको क्या सखलता में बहुत आपको शूलिक हो रहे हैं थांकियो